सो गाइस इस वीडियो में लोग देखेंगे फिजिकल फार्मसोटिक्स यूनिट 3 के इंपोर्टेंट 25 कोशन जो कि सस्पेंशन टॉपिक का है ये कोशन और नेक्स्ट वीडियो में 25 कोशन देखेंगे इमल्चन का जिसको जैसे यूनिट 3 आपको कंप्लेट हो जाएगा और यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट कोशन से यहां पर जितना भी आपको शोगर है यही सब कोशन जो है वह आपके एक्जाम और आफ्टर यॉर एक्जाम यानि बीव फार्म के बाद भी है बहुत ज्यादा हेल्फूर रहेंगे यह सारे कोशन तो एक एक करके डिसक्रस कर तो आप्शन होगा ए अब मूव करता है नेक्स्ट कोशन पर सेकिंड कोशन क्या है फोर फ्लॉक लेटेट सस्पेंशन वन ऑफ द फॉलॉइंग क्राइटिरिया इस सैटिसफाइड और इस्टैबलेस्ट तो जो फ्लॉक लेटेट सस्पेंशन है इसमें आपने काईस दीख रखा है जो सेडिमेंटेशन रेट होता है सेडिमेंटेशन रेट जो होता है वो क्या होता है एकदम हाई होता है जिससे जो पार्टिकल जो है वो नीचे आता है विकॉस एट्रेक्शन कम होता है उनके बीच और यह नीचे आ जाते हैं तो इसमें क्या होगा ओप्शन तो व relationship parameter that greatly changes the velocity of settling is तो जो velocity of settling के अगर हम लोग बात करें यहां पर दियान से देखना question आप question को अगर दियान से पढ़के समझ गए तो आपको answer easily मिल जाएगा पूछा है velocity of settling जो होता है वो पार्टिकल जिस speed से settle down हो रहे हैं इसी को तो हम कहते हैं velocity of settling यानि जितना ज्यादा रेडियस होगा जितना ज्यादा इंक्रीज होगा रेडियस उतना ही velocity of settling increase होगा तो option कौन सा होगा option होगा c radius of the particle I hope आपको समझ आ रहा होगा और वीडियो भी अच्छा लग रहा होगा move करते हैं next question पे next question है दा प्रोटामाइन जिंक इंसुलीन suspension is prepared by a method तो यहाँ पर कौन से method होगा तो यहाँ पर यह होगा एल्टर प्रेसिपिटेशन तो वीडियो का दौरान में हमने कुछ ऐसे question बीच-बीच में आ जाते हैं जो हमने cover up नहीं कर रखो तो इसको आप note कर सकते हो next move करते हैं अपर पुछा है methyl cellulose is a polymer which is of type तो यहाँ पर यह कौन सो होता है methyl cellulose तो नौन आइनिक नौन आइनिक होता है लिए इस किसलिए because इसमें जो positive or negative ion present नहीं होते हैं तो इसका हम लोग यूस्ट भी करते हैं इसके property के वज़े से और यहां पर next को रमूब करते हैं यहां पर आतने हैं 6th पर फॉर फ्लॉकुलेटेटेट इस पैंसे डड़ डिग्री ओफ लोग लेशन is observed to be one the sedimentation volume is also one these value respectively indicates the limit तो इसका अब कम है तो यहां पर यहां पर यह लोग एंड लोग रेंड लोग अपर यानि इसका option अब अब नेक्स्ट और मोग करते हैं 4 and ideal suspension the sedimentation volume शूड वी क्या होना चाहिए है ideal suspension तो यहां पर गाइस जो होना चाहिए वह equal to one अब क्यों होना चाहिए वह reason आपको बता देता हूं सबसे पहले तो हमें ideal suspension के वार्माई होप आपको idea होगा sometimes guys आपको जो यहां पर पढ़ रहे हो options sometimes option को भी question में put up करें को question को answer में put up करके दे दिया जाता है इस वज़स से जहां भी आप practice करते हो यहां पर practice करते हो तो दियान से आपको option भी mind में रखना है next time से कि यह कभी question में ना आ जाए ideal suspension में जो particle होता है वो dispersed faced के uniformly distributed होते हैं dispersed medium के अंदर तो यहां पर equal to one question होगा अब next your move करते हैं पूछा है next question है in case of suspension और सेडिम स्टेटमेंट बिलो आर्ट रू except that यानि सारे स्टेटमेंट से यह सर्फ एक को छोड़ के इंद में से अब वो कौन सा है देखते हैं पूछा है case of suspension गवार्मेंट इसका अ क्यों ऐटेडिम नहीं होता है एक केहां करता है रूब नेयूब करते हैं यहां पर इसका अंसर होगा B which can be readily redisperse after the settle यानि उसको छोड़ देंगे उसके बाद उसको लेकर के sometimes कुछ week के बाद उसको एक बार shake करेंगे normally तो dispersed हो जाने चाहिए जो सेटल हुए particles होते हैं इसी वज़े से अब यहाँ पर next करते हैं पूछा है for oral administration of a suspension to a patient which one of the following factor is the most important तो यहाँ पर उसको भाई color दिखने में अच्छा होना चाहिए टेस्ट लेने में अच्छा होना चाहिए बस और कैचिए बस next your move करते हैं यहाँ पर पूछाए 11 में which one of the following properties is applicable to suspension तो rapid rate of sedimentation तो यह question कुछ easy थे तो यहाँ पर नेक्स्ट को मुव करते हैं और यहाँ पर इस टाप के question बहुत आते हैं तो गैस ध्यान से यहाँ पर देखिया suspension particle become flocculated in a suspension because तो इस cancer क्या होना चाहिए attractive forces between particles are applicable यह होना चाहिए क्यों होना चाहिए जो particle के बीच में जहादा attractive force होता है इस वज़े से next your move करते हैं structure of vehicle is included in the formulation of a suspension in order to तो इसका option क्या होना चाहिए prevent the sedimentation of particle जो structure vehicle होता है इसको हम लोग use करते हैं यह क्या करता है stop particle sedimentation जो हमारा structure vehicle होता है और इसको हम लोग इसकी जो structure vehicle है इसका viscosity हम लोग ज्यादर रखते हैं यह भी आपको दिहान में रखना चाहिए अब यहाँ पर next your move करते हैं पूछा है in the preparation of a structure vehicle which one of the following substance is used तो इसका होना चाहिए क्या a b c d guys एक बार जल्दे से बताओ यह मैंने आपको थोड़ी दिर पहले भी इसका अंसर बताया था तो इसका जो correct option हो वोग मिखाल cellulose because यह non-ionic होता है इसका positive negative ions नहीं होते है और यह bond form नहीं कर सकता है water के साथ इस वजह से अब next to remove करते हैं जो के 15th है 15 में क्या है विच टाइप ओफ कोलोईडर मैटेरियल इस यूस्टो मेली इंद प्रिप्रिशन आप इस्ट्रक्चर वहिकल सिंपल सांसर है hydrophilic next to remove करता है वें चार्कूल पाउडर इस डिस्टेड ऑन दे सर्फिस ऑव वाटर दकन कंटक्ट एंगल इंडिग्री डाइट डा चार्कूल एंग्सवेट इस 0,190,180 गाइस कौन सो होगा इन में से एक वाग वीडियो को पॉस करके और कमेंट बॉक्स में आप हमें इसका अंसर बता सकते हो तो इसका अंसर जो होगा 180 जो सॉलिड और लिक्विड के बीच में होता है एंगल वही तो होता है जीरो जो जीटा पोटेंशल होता है वह क्या होता है पोटेंशल डिफ्रेंश होता है टू लियर्स की बीच में तो आई होप आपको मालूम होगा यहां पर मुव करते हैं नेक्स्ट पर सबस्टांस इस डिसॉल्ल इन वाटर दस सस्पेंशन है एक्जिबिट और नेगेटि इसका होगा इसका होगा इसका होना चीह है नहीं इसका होना चीह है डी विटामिन बी कॉंपलेक्स टॉनिक एक्ट न्यूट्रिशनल सप्लिमेंट 21 की और मुव करते हैं देखते हैं इस कुश्चन को यहां पर पूछाए था रिचियो अपने वीडियो को दान भी इसको तो रीमेंबर किया होगा मैनमें सेडिमेंटशन वीडियों अल्टिमेंट वीडिमेंट वीडिमेंट अपन में एक्ट्व लॉल्यों होता है जिसमें जो actual volume होता है जो पहले उसके अंदर जो पहले से जो molecules present होते हैं बेस पे और ultimate value क्या होता है ultimate volume of sediment जो कि बाद में final में जो molecules base पर आते हैं वो होते हैं I hope आपको guys यह मालूम होगा अब यहापे next door move करते हैं यहापे देख लेते हैं the ratio of the sedimentation volume in case of flocculated suspension to the sedimentation volume in case of deflocculated suspension is called तो 22 का क्या होगा इसका ABCD तो guys यहापे अच्छा यहापे repeated question लेग दिया गया है sorry for that इसका अंसर मैं आपको बता जाता है तो 22nd का क्या होगा इसका होना चाहिए phase volume ratio जो की guys यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है I hope आपको by mistake यहाँ पर question को दिवारा repeated लिख दिया गया है तो guys move करते हैं next पर यहाँ पर पूछा है the size of dispersed particle in course disperser ranges from यह तो guys माले में होगा सबको 1-100 micrometer which of the following are the desired feature of good suspension 24th का क्या होगा guys the particle which settle down should not deposit at the bottom as hard kick they must be easily redisposed by moderate t-second yes correct it should be free from greediness yes it should be stable in case of physical chemical and microbial attack yes so simple answer all of these yoga in flocculated suspension the rate of sedimentation is ABCD तो इसका more तो I hope आपको आपको इस वीडियो अच्छा लगाओ अगर आपको भी ऐसी quiz solve करना है तो description में लिंक दिया हुआ है वहाँ पर आप आप करके यहाँ पर solve कर सकते हो यहाँ पर आपको फिजिकल फार्मासर्किक्स और फार्माकोलोजी के लगवक तीन यूनिट तक अभी अविलेबल है और कुछ दिनों में फाइव यूनिट तक अविलेबल हो जागा तो मिलता है गाइस नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट यूनिट का